दोस्तों, अगर आपका फ्रेंड आपको कोई मैसेज सेंड कर रहा है और उसको वो डिलीट कर दे रहा है तो फिर आप उस मैसेज को कैसे रीड करेंगे, आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा। तो आपको जाना प्ले स्टोर में और वहां से एक ऐप को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन का नाम है नोटिस सेव। तो मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, तो मैं इसको सिंपली ओपन करता हूँ। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपको कुछ परमिशन को अलाउ करना पड़ेगा। अगर आप परमिशन को अलाउ करते हो तो कोई हैकिंग का डर नहीं है। इस ऐप को मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और ये एप्लीकेशन सिर्फ आपको नोटिफिकेशन को सेव करता है, ना कि व्हाट्सएप को हैक करता है। तो अगर किसी को डाउट हो तो क्लियर हो गया होगा। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिक काम कर देगा। और इस ऐप की मदद से आप स्टेटस को भी सेव कर सकते हो, वो भी सिर्फ वन क्लिक में। तो यहाँ मैं अपने दूसरे फोन से इस फोन में मैसेज करता हूँ और आपको डिलीट करके दिखाता हूँ कि रिकवर हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर लोग देख लीजिए, मैंने मैसेज को सेंड किया और उसको डिलीट भी कर दिया, बट ये सेव हो गया है। तो ये आपका नोटिफिकेशन को सिर्फ सेव करता है, ना कि व्हाट्सएप को हैक करता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर। दोस्तों, अगर आपको किसी ने व्हाट्सएप पे ब्लॉक कर दिया है तो आप कैसे अनब्लॉक होंगे, आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा। तो अगर आपको अनब्लॉक होना है तो वीडियो को बस ध्यान से देख लीजिएगा। आपको क्या करना है, व्हाट्सएप को ओपन करना है और यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। फिर आपको सेटिंग में क्लिक करना है और यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन को चूज करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट माई अकाउंट, इस पे क्लिक करना है। आपको अपना नंबर डालना है और अपने अकाउंट को डिलीट करना है। डिलीट करने से पहले आप अपने अकाउंट का बैकअप ले लीजिएगा। वो कैसे लेंगे आपको मैं बताता हूँ। सो आपको इसको बैक करना है, एक बार और बैक करना है और यहाँ क्लिक करना है चैट्स पे। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप का, इस पे क्लिक करना है और बैकअप ले लेना है। उसके बाद आपको अपने अकाउंट को डिलीट करना है और फिर से नया अकाउंट क्रिएट करना है, उसी नंबर से, सेम नंबर से क्रिएट करना है। डिलीट करने के बाद मैंने आपको जो ट्रिक बताई इसको अगर आप फॉलो करोगे तो आप अनब्लॉक हो जाएंगे, बट कभी-कभी अनब्लॉक नहीं हो पाते हैं। तो आपको क्या करना है, व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करना है, फिर से उसको इंस्टॉल करके सेम प्रोसीजर करना है, तो आप अनब्लॉक हो जाएंगे व्हाट्सएप से। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो यार
आज के इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे सीक्रेट कोड के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप ये जान सकते हैं कि कहीं कोई आपके नंबर को ट्रैक तो नहीं कर रहा, और अगर कर रहा है तो आप उससे कैसे बच सकते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके नंबर को कहीं ट्रैक किया गया है या नहीं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हमारी लिस्ट में जो सबसे पहला कोड है वो है स्टार हैश सिक्स टू हैश। कई बार आपको कॉल करने पर कॉल एंड हो जाता है या फिर नो सर्विस या फिर नो आंसर जैसे मैसेज आते हैं, तो उस केस में आप इस कोड को अपने मोबाइल में डायल कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कहीं आपके नंबर को किसी दूसरे नंबर पर रिडायरेक्ट तो नहीं किया गया। इसके बाद का जो कोड है वो है star hash two one hash. ये कोड भी पहले वाले कोड की तरह ही काम करता है। यहाँ पर भी आप ये पता लगा सकते हैं कि कहीं आपके कॉल किसी दूसरे नंबर पर तो नहीं जा रहे हैं। इसका अगर आप उनसे बचना चाहते हैं तो आप अपने एंड्रॉइड डिवाइस में डायल करें hash hash zero zero two hash, और जैसा आप इसे डायल करेंगे तो आपके नंबर को जो भी बंदा फॉरवर्ड कर रहा है या फिर जो भी बंदा आपके नंबर को ट्रैक कर रहा है उन सबके नंबर एक साथ डिलीट हो जाएंगे।
आपको ये वीडियो पसंद आया?